मेरे प्यारे पच्चों आप सभी को नमश्कार आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में मेरे दोस्तों जैसा मैंने आपको कहा था कि मैं नंबर सिस्टम आपको complete तीन वीडियो में खतम करा हूँआ और मेरे प्यारबचो ये तीनों वीडियो मेरी सूट हो चुकी है और पहली वीडियो कल आपने देखी थी जो फर्स्ट वीडियो थी मेरे प्यारबचो इस वीडियो में लगबग मैंने दो घंटे 20 मेंट का समय लिया था और दो घंटे 20 में मेरे प्यारवचो मैंने आपको नंबर सिस्टम के बहुत सारे सवाल करा है सेकंड वीडियो आप इस समय देख रहे हैं मेरे बचे और एक थर्ड वीडियो है मेरे प्यारवचो कल की जो थर्ड वीडियो है यानि कल की उसका टाइमिंग लगभग तीन घंटे से ज़्यादा बैठेगा तो मेरे प्यारे पिछो ये कम्प्लीट तीनो वीडियो आपके पूरे नंबर सिस्टम को खतम कर देगी और आपके सामने सारे अच्छे-चे सवाल है मेरे दोस्तों आप जब भी पढ़ने बैठे तो आप सबसे पहले क्लासनोट का प्रिंट आउट ले लिया करें या फिर आप पीडियस निकाल लिया करें और कुशन्स की पीडियस निकाल लेजिए तो questions की pdf और class notes की pdf आपको कहां से मिलेगी मेरे बचे मेरा whatsapp channel है राकेश यादव सर वहाँ पर आप जाईए और वहाँ से आप question की pdf निकाल लेजी मेरे बचे और इस channel को भी हो सके आपको ठीक लगे तो follow कर लेजे अब मेरे प्यारे बचे अगली बात पर आते हैं देखो यार मैं आपके साथ सुब्य से शाम तक लगके सारी video record करता हूँ बाकाइदा फिर edited करवाता है class notes से लिखता है बहुत सारी मेहनत लगती है मैं आपसे simple एक चीज़ कहता हूँ मेरा हमेशा से एक मूल मंतर रहा है कि यार हम अपना math special batch पढ़ाता है foundation plus selection batch पढ़ाता है मेरा मैं आपको free of cost means पढ़ाने लग रहा हूँ और पूरा batch पढ़ाऊंगा आपको सोचने की भी जोड़ता नहीं और मैंने research करके देखा कि लगबख 10 लाग बच्चा ऐसा है जो means की तैयरी करेगा चाहे वो CHSL means हो या CIGIL means हो तो मेरा अनुमान से बहुत ज्यादा बच्चा है 10 लाग बच्चा है जो means की तैयरी कर रहा है और आज के समय में किसी भी जगए आप means पढ़ेंगे किसी भी teacher के पास पढ़ेंगे तो लगबख फीस है मेरे बच्चे एक हजार तो आपको अंदाजा आ गया होगा कि 10 लाग बच्चों का हजार रुपे के इसाफ़ से फीस लोगे तो सो करोड के आसपास की market है मेरे बच्चे मेंस की और मैं पूरे का पूरा complete मेंस आपको free of cost यहां पर पढ़ाने लग रहा हूँ मेरे बच्चे तो मैं बस एक ही चीज़ आप लोगों से चाहता हूँ और वो मेरे बच्चे एक simple चीज़ है कि आप वीडियो को share कर देजिए क्योंकि आप share कर देंगे तो उन 10 लाग बच्चों तक हमारी बात पहुंच पाएगी उनका पैसा बचेगा और जब उनका पैसा बचेगा मेरे पहरे बच्चों तो वो हमें दुआ देंगे और मुझे दुआ देंगे तो आने वाले बच्चों को मेरे बच्च के बारे में refer कर पाएंगे मेरे foundation plus selection बच्च जिसकी फीस मातर 999 रुपए उसके बारे में बता पाएंगे देखे हम आपके लिए effort कर रहे हैं इस उद्धिश्य से के हम आपकी जर्नी में एक बहुत बड़ा रूल प्ले करें तो मेरे प्यारे बच्चों अब हम आगे बढ़ते हैं और मैं यह पूरी उमीद करता हूँ कि आपको आज का session भी बहुत पसंद आएगा देखे आप अपनी तरफ से appreciation जरू करिए अगर आपको चीज़े ठीक लगती है और मेरे प्यारे बच्चों अगर किसी भी question में आपको लगता है कि सर इसको और अच्छे से explain करें तो आप please comment में बदाल दिया करें हम comment पड़ते हैं उसकी remedial video बनाके मैं लगसे डाल दूँगा कि इस question का basic ये था तो आईए मेरे बच्चे अब सवाल पर आते हैं मेरे प्यारे बच्चों ये सवाल है UPSC CSAT 2030 का ध्यान देना सवाल बहुत बढ़िया है और हम यहां से देरे देरे कोसिस करके एक pattern पकड़ने की कोसिस कर रहे है उस pattern को समझाने की कोसिस करता हूँ देखे मेरे बच्चे सवाल मैं कहरा है 10 से 100 तक सभी पूर्ण अंकों है आने वाले सभी अंकों का योग क्या होगा मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूँ कि मेरे बच्चे अगर मैं 0 से गिंती सरू करूँ 0, 1, 2, 3, 4 अगर मैं ऐसे गिंती सरू करूँ मेरे प्यारे बच्चो इस तरीके से मैं गिंती सरू करूँ तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ इनका योग कितना होगा तो आप कहेंगी ये तो सर sum of first n natural number फारूला होता है n into n plus 1 by 2 तो 9 हैं तो 9 और एक 10 9 गुना 10 बटे दो यानि सर इनका जोड जो आएगा वो 45 है बस इतनी बात समझे है कि 0 से लेके 9 तक का जोड रहता है 45 अब मेरे बच्चे मैं गिंती लिख रहा हूँ आगे 11 11, 12, 13, 14 और ऐसे में लेके जा रहा हूँ मेरे बच्चे 19 तक अगर मैं आपको यह कूँ क्या इनका जोड बताओ क्या होगा तो कुछ नहीं है मेरे बच्चे ये वाली कहानी तो सेम चली रही है बस एक कहानी अलग से है और वो ये कि एक, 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 कि ये एक्स्टा आने लग रहा है और ये गिंती लेंगे हम कहां से 10 से 10 से लेके 19 तक की गिंती लोगे तो इनका जोड आजाएगा मेरे बच्चे 55 क्योंकि ये एक जो है ये 10 बार एक्स्टा आगे यानि 10 बढ़ जाएगा एसे मेरे बच्चे मैं गिंती लो 20 से 20, 21, 22 और ऐसे चलते चलते मैं आजाओ 39 और मैं कहूँ कि इन सारे अंकों का योग बताओ तो क्या होगा 65 यानि बेसिक सी स्टैल ये है कि हर बार जोड 10 दस बढ़ता चला जाएगा और कुछ भी नहीं हमसे सवाल में उसने ये कहा कि भाई 10 से लेके 100 तक सभी पूर्ण अंकों में आने वाले सभी अंकों का योग क्या होगा तो आपको एक बात समझ नहीं है 10, 11 और कहां तक 19 तक है अगर इस गिंती को जोड़ोगे तो या आएगा पच्छ पर पीछे समझाया इसके बाद 20 वाली गिंती लोगे तो आएगा 65 30 वाली लोगे पीछे तक और ये गिंती कहां तक जानी है मेरे प्यारे पच्छो 90 तक है तो 90, 91, 92, 99, 99 तक जाओगे इसका जोड़ कितना आएगा मेरे प्यारे पच्छो अब अगर आप ये जोड़ समझ गए तो फिर कहानी सारी आसान बन जाएगी अब मुझे ये देखना है कि आप 10 के बाद कितनी ऐसी गिंती लाइने आएगी तो सर आप 10 से लेके 90 तक 9 लाइने लेकिन एक तो ये होई गई तो 8 लाइने हो राएगी और हर बार 10 दस जोड़ बढ़ता चला जाएगा तो 8 बार में 55 जमा 8 गुना 10 असी जोड़ बढ़ जाएगा तो मेरे बचे 55 में जब आप 80 जोड़ेंगे तो ये आएगा 135 इसका मतलब ये हुआ कि आखरी लाइन का जोड़ होगा 135 ठीक है अब कहा रहा है जी जो गिंती लिखी गई है इन सब का जोड़ करके बताएगे कितना है तो मेरे बचे ये एक एपी बन जाएगी क्या बनेगी अरित्मेटिकल प्रोगर्शन इनका जोड़ निकालना है तो नंबर ओफ टरम कितनी 9 नाइन बाई टू इन्टो में फर्स टरम पच्पन प्लस लास्टरम एकसो पैंतेस अब देखे जी सोल करेंगे तो 9 गटे 2 और इन्हें जोड़ेंगे पांसती नाथ एक नब है याना दो से काटेंगे मेरे बचे दो निम अठारा दो पांजे दस पिचाण में नो से गुना करेंगे नो पांजे पैंतालिस और नो निम इक्यासी और चार पिचासी आठ सो पच्पन मेरे बेरे बिचो आठ सो पच्पन मेरा आंसर होगा अगर मैं गिंती 10 से लेके निन्यान में तक लिखो और उनके सभी पूर्ण अंको मलब जितने भी अंकारे उन सब का जोड करूँगा तो उत्तर इतना है लेकिन मुझसे कह रहा कि 10 से लेके 100 तक तो निन्यान में तक कहानी बता दी अब 100 में क्या होगा तो इसके अंकों का जोड एक जिरो जिरो का क्या है मलब एक जिरो जिरो का एक आया तो यानि मेरा सही उत्तर होगा 806 एक बार आपने इस समझ लिया दुबारा आपको दिक्कत कभी नहीं होगे हमेशा यहां लखना है कि जिरो से लेके 9 तक की गिंती करोगे 45 उसके बाद हर बार अगली लाइन में 10-10 जोड बढ़ता चला जाएगा तो चाहे जितनी भी जिंती तक जा रहे हैं इसी कॉंसेप्ट से आपने चीजों को समझना और आगे बढ़ते चले जाना है तो मेरे बच्चे अगला सवाल है यह है CDS 2021 का सवाल सवाल में कह रहा है एन रीस टू पावर P-1 और-1 कहारा भाई P का गोणज है इसे इंगलिस में पड़ों को ज़्यादा समझ पाउगे कहारा जी यह वाली जो अगलिप्रेशन है ये multiple है पे का यानि यह वाला aggression पे का multiple है जान एन पी का अभाज है अगर मेरे बैचे एन और पी दोनों को प्राइम नंबर है जिनमें कुछ भी कोमन नहीं आता है तो आपको ध्यान यह रखना कि हम एन और पी की जो भी वैल्यू लेंगे वह ऐसे लेंगे जिसमें कुछ भी कोमन ना है तो सवाल में कह रहे हैं कि पी एक होगा पी हमेशा ही एक नंबर होगा प्राइम होगा रेशनल होगा रियल नंबर होगा प्राइम होगा तो दिखे यार ऑप्शन बहुत आसान दे रखें अगर आप रियल नंबर उठा लेते हैं तो रियल नंबर के अंदर रेशनल भी आता ह प्राइम भी आता है अना तो फिर इन तीनों option का कुछ relevance बची नहीं जाएगा अगर मैं ये कर रहा हूँ तो ये भी answer होगा ये भी answer होगा ये answer होगा ऐसे ही मेरे पहरे बचो अगर मैं rational number answer चूज करता हूँ तो ये भी आंसर हो जागा ये भी क्योंकि ये भी rational number होता है तो ऐसे सवाल में बहुत ज़्यादा संहाऊना होगी आपको कि ना ये answer मिलेगा ना ये answer मिलेगा इन दोनों में से कोई एक answer मिलेगा यानि P या तो एक प्राइम नंबर लेना या एक कमपोजेट नंबर लेना है और ध्यान ये रहे कि दोनों के दोनों कमपोजेट को प्राइम हो तो मैं N का मान 2 ले लेता हूँ समझाने के लिए और P का मान 3 ले लेता हूँ आईए जी देखता है अब N का मान अगर मैं 2 लो और P का मान मैं 3 ले रहा हूं तो 3 में गया 2 2 गी पाउर 2 माइनस एक यह नहीं 4 4 में गया 3 तो क्या यह जो नंबर है उसने कहा था ना कि यह expression P का multiple है तो क्या यह 3 का multiple है आंसर है मतलब मैंने P अगर prime number लिया तो यह multiple हो रहा है अब मैं ले रहा हूं composite number ले ले रहा हूं कुछ भी कैसे जैसे मान लीजे मैंने यहां पे इस बार मैं क्या कर रहा हूं यहां ले ले रहा हूं 3 और यहां लेके दे रहा हूं 4 तो 4 मेरा क्या है composite number है रखके देखता और N क्या है 3 तो यह आया 3 की पावर 4 में से 1 गया मेरे बच्चे 3 माइनस 1 तो 3 की पावर 3 27 में गया 26 क्या 26 जो है मेरे पहरे बच्चो वो P का multiple है आप कहेंगे नहीं इसका मतलब मेरे बच्चे P जो है वो composite number तो satisfy नहीं करेगा P क्या satisfy कर रहा है प्राइम नंबर तो मेरे पहरे बच्चो मेरा option A यहाँ पर right answer है फिर अपनी बात दो रहा दो अगर मैं rational पर टिक करूँगा तो प्राइम भी अपने आप automatic टिक हो जागा और मुझे एक चुनना है इसलिए किसी भी हलत में rational नहीं हो सकता real number नहीं हो सकता अना क्योंकि हर real number rational भी होता है prime भी होता है मतलब real number के ही यह तीनों टुकुड़े है समझ गए आई सवाल में करें यह दी पांच करमागत पूर्णांकों का योग S है तो S के पदमून में सबसे बड़ा पूर्णांग आप देख रहे हैं variable दिया हुआ है मेरे बच्चे CHSL मीन्स का सवाल है CHSL मीन्स का सवाल है तो variable अपनी तरफ से कुछ भी value मान लीजिए मैं मान लेता हूँ 5 करमागत संख्या है 1, 2, 3, 4, 5 करा है इन सब 5 करमागत संख्याओं का जो जोड़ है वो S है तो 5, 4, 9, 3, 12, 12, 14, 15 तो S का मान क्या है मेरे बच्चे 15 अब कह रहा है जी यह जो सारी टाम आपने लिखी है इन में सबसे बड़ा पूर्णांग कों सा है तो सबसे बड़ा पूर्णांग तो 5 है अब 15 रखके देखो कों सा 5 दे रहा 15 में 10 गया 5 वटे 4 नहीं है 15, 5, 20, 20 को 4 से भाग दोगे 5 सैटिस्फाई कर रहा है यह सैटिस्फाई कर रहा है मेरे बच्चे हाँ जी यहां रखके देखेंगे तो 15, 10, 25, 4 से भाग ही नहीं जाएगा 15 और 10, 25, 25 को 5 से भाग देंगे 5 यानि मेरे बच्चे यहां तक यह तैह हुआ कि option A गलत है और option B गलत है COD में से A contradict कर रहा है A को लेना होगा next time क्या करते हैं यहां पर मैं जो number ले रहा हूँ 2, 3, 4, 5, 6 ले ले रहा हूँ क्योंकि कोई की consecutive 5 नमर लेने तो जोड कितना होँआ 5, 4, 9 और 3, 12, और 2, 14 और 6, 20 तो जोड आया 20 है यानि मेरे बच्चे S का मान क्या आगया 20 अगर S का मान 20 है तो 20 और 25, 25, 4 से भाग होके क्या 6 देगा कभी भी नहीं देगा यहां देखते हैं S का मान 20, 20 को 30, 10 जोड़ा 30, 30 को 5 से भाग देगा तो क्या 6 दे रहा है हाँ तो यह मेरा answer उसने यहीं पुछा सबसे बड़ा पूर्णांग क्या होगा तो मेरे बच्चे option D आए बाबो यह है CGL मेंस 2022 का सवाल सवाल में कह रहा है कि यार इस expression में आपको बताना है A, B, C, D की value क्योंकि जो A, B, C, D की आएगी वही यहां रखे value निकलेगी तो सबसे पहले आप क्या करिए मेरे प्यारे बच्चो इन सवालों को prime factorization आपको करना होगा क्या करना होगा भाई prime factorization करना होगा अब आपको दिखाई दे रहा कि 847 11 से भाग जा रहा है कैसा है 847 15 15 में 4 गया 11 से भाग जा रहा है तो इसके 11 के टुकडे बनाएंगे तो 11 एकम 11 11 साथ सतेतर और बच्चा कितना साथ 11 साथ सतेतर तो मेरे बच्चे ये मेरा answer है अब सतेतर को भी हम चाहें तो लिख सकते हैं 11 गुना साथ आपने कासर बिलकू ठीगा अब आते हैं मेरे बच्चे 385 385 को टुकडे करें तो 5 से जाएगा 5 साथ ए 35 और 5 साथ ए 35 फिर से सतेतर आगए नहीं 11 गुना साथ आगए अब आते हैं मेरे बच्चे 675 पांच से जा रहा है तो 5 अच्छा 5 से नहीं 25 से चला जाएगा क्योंकि 25 से भाग देंगे मेरे बच्चे तो 25 होता है 5 की पावर 2 तो 25 से कम 25 25 दूनी 50 बचा कितना 17 25 साथ ए 100 पावर 2 27 को लिख सकते हैं 3 की पावर 3 क्योंकि प्राइम फैक्टराइजिक्शन करना है अब आया 3025 3025 भी आज जानने 25 से भाग जा रहा है हना 25 से भाग जा रहा है यह नहीं 5 की पावर 2 से तो 25 से भाग देंगे मेरे बच्चे तो 25 से कम 25 बचा 5 25 दूनी 50 25 से कम 25 और 121 होता है 11 की पावर 2 अब इसको सेट करेंगे मेरे बच्चे तो 3 की पावर 3 ही है फिर पांच की पावर देखें तो एक बार दो तीन बार और दो पांच बार तो पांच की पावर पांच आया फिर मेरे बच्चे साथ उठाते हैं तो साथ एक बार यहां आ रहा है एक बार यहां दो बार फिर 11 उठाते हैं तो 1, 2, 3 और 2, 5 तो 11 की power आया मेरे बच्छो 5 अब compare करेंगे तो 3 की power को A माना हुआ है तो A का माना आगया मेरे बच्छे 3 5 की power को B तो B का माना आगया 5 7 की power को C, C का माना आगया 2 और 11 की power को D, तो D का माना आगया 5 अब कह रहा है A into B करो तो मेरे बच्छे 3 गुना 5 करेंगे या क्या आगया 15 और C into D करो तो 5 गुना 2 करेंगे 10 इनका difference निकालो answer है 5 यही मेरे प्यारे बच्छे मेरे सवाल का answer है यानि आपको कुछ नहीं करना prime factorization करना है और कुछ नहीं आए देखिए राजा देखिए मेरे बच्छे ध्यान से मेरे बच्छे मेरे प्यारे बच्छे सवाल है A.C.I.O. 2023 का सवाल सारे सवालों की रिंज आपको देखके मन कर रहा होगा बढ़िया सवाल उठा रहे हैं आपको पढ़के लग रहा होगा means की feel आ रही है पढ़ा देते हैं एक बार उससे 999 फीस ले लेते हैं उसे में हम foundation batch भी पढ़ाते हैं selection batch भी पढ़ाते हैं carrival app पर तो दुबारा उससे फीस लेने का मतलब नहीं अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो भाई comment जरूर किया करें like भी करी और share भी करी सवाल में कह रहा है एक और 100 के बीच की सभी अभाज्य संख्याओं पर वीचार करें consider all prime number between 1 and 100 कहता है एक से 100 के बीच की अभाज्य संख्याओं जिनके उपर चर्चा हो रही है इन 3 statement है पहली चर्चा में कह रहा है एक number that is 1 greater than multiple of 5 कहता है एक number जो 5 के multiple से एक बड़ा है 5 के multiple से एक बड़ा है कहता है इसका unit digit 3 या 6 हो सकता है तो मेरे पहले बचो किसी भी अहलत में क्योंकि 5 को किसी से भी multiply करोगी तो जीरो आएगा या 5 आएगा तो 0 में एक जोड़ोगी तो का इक आएगा आएगा और 5 में एक जोड़ोगी तो 6 है तो 1 या 6 तो हो सकता है 3 या 6 नहीं हो सकता है इसलिए पहली statement काटा लग गए पहली statement मेरे बच्चे काटा लग गए के लिए अब आते हैं अगली statement अगले में पुछ रहा है the sum of all number which are one greater than multiple of 5 कहता भी या वो सारे number ढूंडो जो 5 के multiple से एक बड़े है किसके भी किसके बीचे उनने एक से 100 के बीच में सारे prime number ढूंडो जो 5 के multiple से एक बड़े है और क्या उन सबका जोड 215 आ रहा है तो हमारी पहली लड़ाई ये होनी चीए कि भाई जब भी आप 5 का multiple करोगे ना 5 का multiple करोगे तो 5 के multiple दो आते है 0 हो सकता या फिर 5 अगर even लेंगे तो 0 एका एकंग कायागा ओड लेंगे तो 5 और एक जोड़ेंगे तो यहां तो यह prime number की संभावना है लेकिन 5 में एक जोड़ेंगे तो यहां एकाई का उच्छह आजाएगा यह even number होगा किसी भी अला तुमें prime number नहीं होगा तो prime number जो होंगे न मेरे बच्चे या तो आपका 11 हो सकता या 21 हो सकता या 31 हो सकता या 41 हो सकता या 51 हो सकता ऐसे होंगे तो आपको यह चेक करना है 11 है 21 प्राइम निम्बर है नहीं 11 के बाद 31 है बिल्कुल है 31 बाद 41 है बिल्कुल है 51 नहीं सर भाग जा रहा है 61 है 21 है 81 है 91 है नहीं तो कि रहा है इनका जोड़ चेक करो कि क्या 250 आ रहा है तो देखो 1 2 3 4 5 सेट हो गया साच चैट 13 13 और 4 17 17 और 30 20 और 21 दो सब्सक्राइब तो मेरे प्यार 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 जो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है अब जानते हैं आई भी बहुत अच्छे सवाल दालता है और मेंस में बहुत ज़्यादा समावना यहां से सवाल कोपी के जाए अब आता है थ 5 के मल्टिपल से एक बड़े है और 6 का भी कोई मल्टिपल होगा उससे भी एक बड़े है तो कुल मिला कि आपको 6 और 5 30 के मल्टिपल से एक बड़ा नमबर ढूना है तो अब आप जानते हैं 30 को किसी से भी गुना करोगी काई कंग 0 आग और एक जोडेंगे तो इकाई कंग है ही नहीं क्योंकि मैं डूंड रहा हूँ एक से सो के वीच के सारे प्राइम नंबर तो मेरे बच्चे मुझे ही देखना है क्या इनका जोड बहतर या बानम हो सकता एक और एक दो छेर तीन हो यही वो मुझे से चेक करा रहा है तो मेरे प्यारवचो यह है उत्राकंड पब्लिक सर्विस कमीशन गा PCS का आयवाव सवाल है अब आप यहां से यह देखिए कि हमारी कुश्चंस की रेंज क्या है और मैं इस बात को बार बार कह रहा हूँ इसलिए क्योंकि हमें पता है कि हम कितनी मैनत कर रहे हैं लोगों के लिए पूरी टीम बैटके सारे दिन मेरे साथ ही हम यह डिसकसिन करते हैं तब जाके सवाल सारे चटते हैं सवाल में किया रहा है छेंकों वाली एक संख्या है में चटा यानि सबसे दाया अंक तो भाई छेंकों की संख्या ले लेते हैं यानि ए जमा बी जमा सी के बराबर पाँचवा अंक पहले दो अंकों के योग होता है तो पाँचवा अंक यह है यह पहले दो अंक यानि ए जमा बी के बराबर है उसके बाद कह रहा है तीसरा अंक पहले अंक के बराबर है तीसरा अंक पहले अंक के बराबर है यानि A और C आपस है बराबर है ठीक है जी यहाँ तक की बाद अब कहा रहा है दूसरा अंक पहले अंक का दोगना होता है दूसरा अंक पहले अंक का डबल है यानि B का जो मान है वो A का डबल है बहुत बढ़ी आजे अब आगली लाइन में कहा रहा है और चोथा अंक पांचे और छटे अंक के योग के बराबर है चोथा अंक यह निए D जो है वो पांचे और छटे E और F के जोड़ के बराबर है तो हमसे सवाल में किरा है चोथा अंक सबसे बड़ा संभावित मान गयात करिए बहुत प्यारा सवाला आपके में एजिटीज रखा मिल सकता है जो लेंग्विस्टी मैंने उठा के रखती अब आपको कुछ नहीं करना भी आप जानते है ए और सी बराबर है अगर ए और सी बराबर है तो मेरे प्यारे विचो बी का मान दो ए हुआ बिलकुल ठीक है अना ध्यान से समझ जा और सी का मान A हुआ तो A, 2A, A जोड़ेंगे कितना हैगा चारे तो F का मान आगया 4A B का मान 2A हुआ और A हुआ तो E का मान आगया 3A अब लड़ाई यह है कि D क्या होगा E जमाए F तो E और F को जोड़ेंगे तो 4 और 3 7 आते हैं, यानि D का मान हर हाल में साथ का मल्टीपल होगा और मेरे बचे, आपको ये भी पता है E मैं अपको आपको आपको जगो बाप çok भर भी मुश्किल नहीं है सर आप अगर पढ़ा रहे तो बढ़िया से संग में आ रहा मेरे बच्चे कमेंट जरूर करते रहे तो आए बहुत सारे बच्चे ऐसे जो वीडियो देखते हैं उनको पसंद आती है लेकिन देखके चले जाते है मेरे भाई कोई भी चीज फ्री में नहीं होती है हर चीज की कीमत होती है हम आपके लिए वो कीमत अदा कर रहे हैं तो आप कम से कम ये कीमत अदा जरूर करिए कि बच्चोता के स्योडियो को सेर करें कह रहा है 731 की पावर 730 को 9 से भाग देने पर तो रिमेंडर आ रहा है मेरे बच्चे एह कुछ भी आ रहा होगा अब आप जानते हैं 731 नो से तो भाग जा नहीं रहा 730 और 11 अंकों का जोड गया रहा है तो मेरे बच्चे ये दोनों आपस में को प्राइम है और अगर को प्राइम है उस 731 की पावर 4 हो इसे 9 से भाग देना है 9 से भाग देंगे 9,8,2,1,4,9,9,9,2 2 की पावर 4 क्या हुआ जी 16 16 को फिर से 9 से भाग देंगे रिमेंडर आया 7 और वो यही कह रहा है कि जो सेस्फल आ रहा उसका नाम ए है पूरा कॉंसेट से समझना है तो भाईया आप अपने बैच में आईए मेरे में वहाँ मैं इसे बहुत लंब से समझाऊँगा एक आमान आया 7 अब कहरा जी एकी पावर ये है इसका ही काई क्यांग बताइए तो एक आमान है 7 और 7 की पावर जो भी हो 33, 25, 24 हमें ये पता है कि यूनिट डिजिट निकलना है तो 4 की पावर पर साइकल घुमता है और 4 की डिविजिबिलिटी का नियम होता है आखरी दोंग तो 24 पून ते भाग हो रहे हैं तो यूनिट डिजिट 7 की पावर 4 होगा 7 की पावर 4 होता है 24, 101 इसका मतलब मेरे पेरफचो इसका इकाई कांक एक होगा या नियुक ऑप्शन सी ये है मेरे पेरफचो SSC CIGIL मेंस का सवा SSC CIGIL मेंस का सवा मेरे बचे जो भी अच्छे सवाल मेंस में आस तक आए हो सारे ही सवाल मैं आपके साथ पिक कर रहा हूँ आहे कहता जी तीन करमागत विसम संख्याओं का गुननफल 215 है मध्यवाली संख्या का वर ग्यात करो ये सवाल है मेरे पेरफचो IB ACIU 2023 का अब ध्यान से मेरी बात सुनेगा क्या कह रहा हूँ मैं मैं कह रहा हूँ कि दो तरीके या तो हम उप्शन से चले जाएं या हम सोल कर ले अगर हम सोल करेंगे तो हमें 2145 के फैक्टर करने जी पांच से भाग जा रहा है बिल्कुल जा रहा है पांच एकम पांच फिर बचा क्या पांचोग 20 फिर एक आया पांदो नी 10 पांच नीम 45 नो चार तेरा में दो गया ग्यारा ग्यारा से भाग जाएगा तो ग्यारा एकम ग्यारा तीए तेटिस बचा नो ग्यारा नीम 49 49 को तीन गुना तेरा लिख सकते हैं बल्कुल ठीक है और कहरा तीन करमागत विसम संख्या है एक संख्या तो मिल गई 11 और एक संख्या मिल गई 13 तो अगली करमागत संख्या क्या होगी पांस ती पंदरा तो ये तीन मेरे पेरेव चो करमागत विसम संख्या है हमसे सवाल ने पूछा बीच वाली संख्या का वर्ग बताओ तो 13 का वर्ग 119 होता है तो answer आया option है दूसरा तरीका क्या है सर दूसरा तरीका यह है कि हम option ले ले 119 गवर्गमूल 13 यानि बीच वाली संकh张 13 ते से पहले वाली 11 उसे अगले वाली 15 अब हमें यह देखना है क्या इनका product इतना आ रहा है जो दिया है तो दूसरा तरीका है कि आप्शन से वापसी चले जाए है हाँ जी आए मेरे बिच्चे बहुत प्यारा सवाल है CGL Means का सवाल मैं एक भी कुशिन ऐसा नहीं ले रहा है जो भाई याद हो सारे सवाल आपके CGL Means के उठा रहा हूं I.B. के उठा रहा हूं बहुत सारे बच्चे इस बात को जानते हैं कि आज पता कर लेते हैं एक फैक्टोरियल, दो फैक्टोरियल तीन फैक्टोरियल चार फैक्टोरियल मेरे बच्चो एक बात हमीशा ध्यान अखना चार फैक्टोरियल ऐसा नंबर है जो चार से भाग हो जाता है चार फेक्टरिल चार से भाग हो जाता है तो इसके बाद जितने भी नंबर है न सारे चार से भाग होने है तो जब भी ऐसे फेक्टरिल को चार से भाग देना हूँ तो मेरे बच्चे चार से पहले वालों को solve करना और कुछ नहीं करना जैसे एक फेक्टरल का मतलब एक दो फेक्टरल का मतलब दो एकम दो और तीन का मतलब शह तो छह दो आठ ते नो नो को चार से भाग दो चार दुनिया डूनिया ट सेसफल आया एक यही है मेरे बिचे योने डिजिट का खेल अब यहां आपको यह ध्यान देना है कि भाई यह जितनी भी पावर लिखे हुई है इन सब को 4 से भाग दोगे सेस्पल आएगा एक तो 3 की पावर एक योने डिजिट 3 इसे 4 से भाग दोगे सेस्पल आएगा एक आठ की पावर एक आठ इसे भाग दोगे सेस्पल आएगा एक जार से समझ रहे नहीं या एक है तो मेरे प्यारे पीजाए जो अब आप यह बार जानते हैं कि 5 की आप जो मरजी पावर लगाओ 5 ही रहेगा unit डिजिट 9 की पावर चेक करनी तो 64 की पावर 31 क्या है सर ये even पावर है और 9 की even पावर पर युने डिजिट एक रहता है क्योंकि 9 की पावर 2, 80 समझे एक आगया 6 की जो मर्जी पावर रखो युने डिजट 6 रहेगा अगर 5 फैक्टरल से बड़ी वैल्यू है तो मेरे प्यारे इचों मेरा युने डिजट आयो ये सवाल है युपी सब इंस्पेक्टर का युपी सब इंस्पेक्टर का हम किसी भी एक्जाम को को नहीं छोड़ रहे है पूरा रेल्वे रगड़ है सब कुछ रगड़ है जो अच्छा सवाल मिल रहा सारी जगे से पिक कर रहे हैं में इसके लिए आई देखें मेरे बच्चे एक बाद ध्यान से समझे हमें यूनेट डिजिट चैक कर रहा है तो पावर को 4 से भाग देना है आप कहेंगे जी विलकुल सही बात है पावर को 4 से भाग देना है यह बताओ एक फैक्टरल की पावर एक यानि एक की पावर एक दो फैक्टरल मदब दो की पावर दो तीन फैक्टरल मदब छै की पावर चै चार फैक्टरल होता है चोविस तो चोविस की पावर चोविस इसके बाद हर हाल में यूने डिजिट 0 आएगा तो 0 की जो मरजी पाऊर लगा लो एकाई कंक 0 आएगा अब इसको सैट करना है तो बेटा, ये बताओ एक की पावर एक यूने डिजिट 1 एक रहेगा दो की पाऊर दो य automat चार रहेगा यहाँ पे आपका unit digit आएगा सेब हाय ना मज़ा आया यह बहुत ही खुबसूरत सवाल है बहुत प्यारा सवाल है यह है मेरी प्यारा चो SSC CGL Means का सवाल है SSC CGL Means का सवाल है सवाल में किरा है N की value दिरक्की है find the unit digit of N तो सबसे पहला काम तो मुझे यह करना है कि इस factorial में सबसे पहले N निकालना है यह ऐसे है यहाँ N है यहाँ N है यहाँ N है ऐसे कहानी कह रहा है मेरे पुच्छे हाई न और कुछ नहीं कह रहा है बस यही पात कहने लगे अब मुझे एक बात बताओ सबसे पहले बताओ कि N को solve करेंगे तो इकाई कंग क्या है तो आप कहेंगे देखो सर्थ यहाँ 5 पकड़ोगे तो 5 factorial से सारी value का unit digit 0 बस इसको solve करना 4 factorial की value 24 इकाई कंग 4 3 factorial की value 6 2, 1 यहाँ एकाई कंग देखेंगे 6, 4, 10, 0, 2, 1, 3 यानि इस N जो नंबर है इसका हर हाल में एकाई कंग 3 आए N जो नंबर है मेरे बच्चे इसका एकाई कंग 3 अब मेरे बच्चों दिमाग यह दोड़ाना हमने कि हाँ 3 है तो 3 के आप जो मर्जी यह और सी मेरा right answer अब मेरे बच्चे एक बात बताना अब हमें करना क्या है हमें आभी यह करना है सर कि इस सारे segment को soul करना है और इसे 4 से भाग देना है इस पूरी कहाणी को 4 से भाग देके देखना है क्या remainder हैगा तो मेरे बच्चे N का मतलब है एक factorial, दो factorial, तीन factorial चार factorial पाँच factorial यह तो है N आपने का जी बिल्कुल ठीक है अब यह तो है मेरे बच्चे N और सच बात है यह इसकी power है यही तो कहाणी थी यहाँ N raise to power N इसको 4 से भाग देना अब एक बात बताना मेरी बात समझे के नहीं समझे तो इसका color white कर दे रहे ताकि मजा है आप अब जब मैं इसे 4 से भाग दूँगा तो अभी बताया था यह तो खत्ब और 3, 2, 1 के factorial को जोड को 4 से भाग देंगे सेस्फल आएगा एक, बिल्कु ठीक है और एक की आप जो मरजी power कर रिमेंडर आएगा एक इसका मतलब मेरे प्यार अबचो यह हुआ के N की power N करोगे तो यह रिमेंडर आएगा वन इसका मतलब 3 की power 1 बचा 3 की power 1 बचा मतलब unit digit आएगा तो मेरे प्यार अबचो option 3 मेरा right answer मैं आपको दोनों चीज़े बता रहा हूँ तुक्के बाजी भी पूरा conceptual part भी मजा रहा है तो एक ही काम करना है वो आपको पता है आई सवाल में कह रहा है X और Y पूर्णांक है मेरे प्यार अबचो यह सवाल repeated है किस चीज से यह CGL में भी पूछा हुआ है और GMAT में भी पूछा हुआ है हमने यह GMAT से उठाया तो मेरे प्यार अबचो इस सवाल को अगर आप देखोगे अगर इस सवाल को आप ध्यान दोगे तो कह रहा है X और Y दोनों पूर्णांक है X स्क्येर जो है ना इसका इका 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 command 3 है तो 3 में 3 गया 0 यानि कोई भी answer आसकता उसका unit digit 0 होगा आप कहेंगे 40 हो सकता है बिलकुल हो सकता है क्योंकि x और y तो बड़े भी number हो सकता है उनकर difference बड़ा भी आसकता है लेकिन हमारा खेल unit digit से है यानि 0 आसकता है दूसरा अगर मैं x का मान 3 ले लो और y का मान 7 ले लो तो घटेगा हाँ सर हसिल लेनी पड़ेगी 13 13 में 7 गया 6 यानि सर 6 भी आसकता है ये भी संभव है सरा मैं ऐसा भी तो कर सकते हैं कि x का मान 7 ले ले और y का मान 3 ले ले तो 7 में 3 गया 4 हाँ सर 4 भी संभव है लेकिन उसने मुझसे पूछा क्या है उसने मुझसे पूछा कौन सा नहीं हो सकता तो जो संभाव नहीं है वो मेरे प्यारवचो ओप्शन D जो संभाव नहीं है मेरे प्यारवचो वो है ओप्शन D जो संभाव नहीं है मेरे बचे वो है ओप्शन D यानि D नहीं हो सकता, बाकी सब हो सकता है देखें मेरे भाई, सवाल में GMAT का कॉशन है SSC भी आप से पूछ सकता है सवाल में किरा है, जब 3 की पाउर 32 को 50 से भाग देते है तो कहता है कि इसका जो एक्सप्रेशन आता है वो ऐसा आता है A, B, C, D और लास्ट में जाके, डैसिमल के बाद दो अंका आता है X और O, आपने का जी ठीक, तो कहता है इसको इस प्रारूप में जब हम लिखेंगे तो Y का मान क्या हो सकता है, यह हमसे पूछ रहा है लेकि सवाल बहुत प्यारा है हर कुशन को करने का एक ही तरीका है मेरे बच्चे, पहले वीडियो को रोकिए, सवाल खुद करिए अब मैं समझाता हूँ देखो अर सबसे पहला काम यह है, कि हम unit digit ब्रेक करें तो मेरे बच्चे, तीन की पाउर 32 का unit digit निकालते है आप कहेंगे, चार का साइकल गुमता है, exit गुम रहा है तीन की पाउर 480, unit digit आया एक इसका मदलब सर, इसको जब हम solve कर रहे होंगे तीन की पाउर 32 को, तो solve होते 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 यहाँ unit digit आ रहा होगा एक है यहीनि तीन की पाउर 32 को जब हम solve करेंगे तीकाई कांकेक आएगा और बटे आएगा पच्चास अब मुझे ये पता है कि मुझे आखरी में दो डिजिट चीए डैसिमल के बाद तो मुझे नीचे सोल आना होगा तो सोल आने का नियम ये कि इधर दो से गुना करो तो मेरे बच्चे ये तैह रहा कि इसे सोल करते करते इसका इकाई कंक आएगा दो और नीचे आएगा मेरे बच्चे पचास दुनी सो तो जब डैसिमल में लेके जाओगे तो ये डिजिट क्या आएगा मुझे को नहीं पता लेकिन ये तैह है कि इससे अगला जो डिजिट आएगा वो दो है बाई दो जीरो है ना क्या इस सवाल पर हम ही क्रिट्री साइज किया जाना ठीक है लोग अपने ग्लासेज में कह रहे है मैट के कोशिन करा रहा है क्या इस सवाल में मुझे क्रिट्री साइज करना ठीक लग रहा आपको आपको लग रहा है इस सवाल बहुत मुश्किल है यह आपको लग रहा है कि यह सवाल बहुत आसान है और मज़ा आगया सर समझके चल्दी से कमेंट करके मुझे बही बताओ क्योंकि आपका अप्रिशेशन ही आपको आगे फैदा दलाएगा देखे मेरे वचे सवाल में यह कह रहा है एकस और वाई संख्या इतने इतने के 21 स्थान के अंख है यानि एकस और वाई डिजिट है अब सवाल में कह रहा है कि एकस और वाई दोनों बराबर नहीं है यह बात भी ठीक है इसकी पावर 63 और इसकी पावर 85 के 21 स्थान का अंख समान है देखो मेरे बच्चे 408 इसकी पावर 63 है और मेरे बच्चे 789 इसकी पावर 85 है मेरे बच्चों सवाल में यह कह रहा है दोनों का यूनिट डिजिट सेम है तो यूनिट डिजिट निकालने के लिए इनकी तो जुर्टी नहीं है ना इनकी जुर्ट है समझदार को इसारा ही काफी है तो मेरे प्यारे बच्चे इबताओ यूनिट डिजिट निकालने के लिए 4 से भाग देना होता है पावर को 4 से भाग देंगे 60 जाएगा यनि X क्यूब आया और यहां मेरे बच्चे Y इसे 4 से भाग देंगे 84 चला गया एक तो Y की पावर एक तो X और Y मेरे बच्चे ऐसे दो नमबर हैं जिनमें एक का क्यूब दूसरे की पावर एक के बारा बारा आ रहा है अब मुझसे पुछा क्या है मुझसे पुछ रहा है What will be possible value of X प्लस Y कह रहा है X प्लस Y का संभाव मान क्या हो सकता तो आप ये देखें दिमाग दोड़ा के किसी का क्यूब करें मान लेते एक नमबर लेते एक अगर एक का क्यूब करेंगे तो ये डिजिट एक आएगा बिल्कुल ठीक है आपने गा जे बिल्कुल ठीक है तो Y की value क्या लेनी होगी सर Y की value फिर एक लेनी होगी अगर मैं X का मान एक ले लूँ तो एक का क्यूब एक लेकिन Y का मान एक लूँगा तो एक की value एक आएगी लेकिन सवाल ने का कि X और Y दोनों बरावर नहीं है Y बरावर नहीं और power यहाँ एक बच रही है तो एक एक तो नहीं होगा अगर मैं इसे 2 ले लूँ तो X का मान 2 ले लेता हूँ तो 2 का क्यों कितना है 8 तो भाही Y का मान मैं 8 ले सकता हूँ 8 की power एक 8 आ गया यानि X का 2 ले लू, Y का 8 ले लू तो set हो रहा है जो की चाहिए तो एक प्लस Y का क्या मान हो सकता है तो X का 2 और Y का 8 ले ले लेता है तो उत्तर 10 आ रहा है और उसने ये थोड़ी का कितने मान possible हो सकते है उसने का X प्लस Y का मान क्या संबभ होगा X प्लस Y के कितने मान संबभ होगे ये नहीं कह रहा X plus Y का मान क्या possible होगा तो भाई 2 8 पे set हो रहा है हमने answer निकाल दिया अगर आप 3 लेंगे तो 7 आएगा 3 और 7 को भी set करेंगे मेरे बच्चे तब भी जोड़ 10 ही आना है तो मेरे प्यारे बच्चो answer होगा ये है मेरे बच्चे 2018 देखें मेरे बच्चे ये सवाल है SSC CHSL मेंस का सवाल बहुत प्यारा सवाल है ध्यान से देखें सवाल में क्या रहा है कि एक नमबर है N और N का मतलब यह है और क्यारा है ये नमबर 11 का गुना है 11 से भाग हो रहा है तो कोई संख्या 11 से तभी भाग होगी जब alternate digit का पे रहा 8, 9, 17, 17, 18, 18, 19 तो 19 जमा पी आया मेरे प्यारवेचों एक जोड़ेगा अब दूसरा जोड़ा लेता है 3 और 7, 10, 10 और 6, 16 16 और 6, 22, 22 जमा क्यों दूसरा जोड़ा है 22 जमा क्यों अब ये त्या है कि इन में से कौन बड़ा होगा कौन छोटा हो यहां 3 साइड कर रहा है क्यों बड़ा है पी से तो अगर क्यों पी से बड़ा है तो 22, 19 से बड़ा है यह बड़ा होगा तो बड़े में से छोटा घटाएंगे तो घटाएंगे तो भई अब 22 में से 19 गया 3 बचा तो 3 जमा Q और यहां बचा minus P यह जो value आने चाहिए मेरे बच्चे यह ऐसी value आ जाए जो मेरा 11 बना दे 0 बना दे 22 बना दे ऐसा कुछ अब Q की value ध्यान है ध्यान रखना Q और P 0 नहीं हो सकते क्योंकि 0 से बढ़े चाहिए तो क्या ले सकते है मेरे बच्चे मैं ऐसा करशकता हूँ कि भई मैं इसे 0 बना लेता हूँ अगर 0 बनाऊंगा तो आप जानते हैं Q minus P कितना आ जाएगा minus 3 आप कहेंगे संभवी नहीं क्योंकि Q बढ़ा है P छोटा है तो minus आएगा ही नहीं तो मुझे यहां बनाना पड़ेगा 11 तो उदर ले जाएगे तो आएगा 8 अब देखो 8 कैसे आ सकता है तो maximum Q की value क्या हो सकती 9 और P की value क्या हो सकती एक बस तभी 8 बनेगा अगर मैं इसे 8 ले लूँ इसे 0 तो उसने कहा ही है कि दोनो 0 से बढ़ें तो मेरे बचे Q और P की value 9 रेक बने अब कहरा है कि इस संख्या को 9 जमा 1 यानि P की value है मेरे बचे 1 और Q की value है 9 यानि 10 से भाग दें कहता है इस पूरे नंबर को अगर 10 से भाग दें तो सेसफल क्या होगा तो 10 से भाग देंगे तो सेसफल वही आएगा और Q का मान कितना है मेरे बचे 9 तो यहां last digit क्या है 9 last digit क्यों था तो उसका मान 9 था तो इसे 10 से भाग देंगे तो सेसफल 9 ही बचेगा और कुछ नहीं बचेगा तो option B आपका correct answer आएए बाबो देखे यार IB ACIU 2023 का question है भाई IB बहुत अच्छे अच्छे सवाल पूछ रहा है आएए द्याग से कहानी को समझे भीया sum of cube of first n natural number का क्या सुत्र होता सर तो वो रहता सर n into n plus 1 by 2 पूरे की पावरती या 2 यह रहता है मेरे बचे sum of first n number natural number की cube का sum sum of cube of first n natural number तो पहले वाले में कह रहा है कि भीया इसके 10 पदों का योगफल 3020 और 3030 के बीच मैंगा तो 10 term है 10 की value 10 आई 10 और 11 बटे 2 करेंगे 2,5,10,11,5,5 तो यह रहता है तो यह रहता 55 का work करना आता है कैसे 5 का और 25 और 5 से अगला number 6,6,5,3 तो इनका जोड 3025 आएगा यह बात सही और 3025, 3020 और 3030 के वीच मैं तो पहली statement ठीक है अब पहली statement के आधार पे हम answer निकाल सकता है कि सर यह answer गलब क्योंकि पहला तो ठीक हो गई होगा अब समझे है यह के फसा रखा आगे, आओ भई अब second statement में आते है second statement में कहा है if x is subtracted from the sum of this up to 10 times it becomes a square देखे है नीचे वाली term को अगर देखे तो ज़्यादा असान है पर मैं चलो इसे समझाता हूँ कहता है अगर x को हम इनके पहले 10 हमके क्यूब से घटा दे, इनके जोड से घटा दे तो यह एक वर्ग बन जाता है तो मेरे प्यारे चोब पहली 10 प्राकरतिक संख्याओं का क्यूब ले रहा है कहरा जी इनका जोड निका लो तो इनका जोड आया 30-25 अब कहता है इस में से अगर हम x घटा दे, बिल्कुल ठीक 30-25 था कहरा जी अगर हम इस में से x घटा दे x क्या है मेरे बच्चे कहरा x की minimum value है 17 यानि 17 भी ले सकता है उससे बड़ी भी value ले सकता है तो मेरे बच्चे अगर में minimum value 17 है तो कहरा है 17 घटा दो तो भीया 15 में 7 गया 8 बिल्कुल ठीक है तो कहरा है जो result आया क्या वो perfect square होगा तो नहीं होगा, क्यों क्योंकि कोई भी perfect square number होगा तो इसका एकाई कांग 2, 3, 7, 8 नहीं हो सकता और यहां मेरे बच्चे 2, 3, 7, 8 में से 8 हो रहा है तो second statement गलत आप यह कह सकते है 17 से बड़ा भी रख सकते है बिल्कुल ठीक है लेकिन हमें तो गलत चीज सिद्ध कर देनी चीए क्योंकि उसने कहा कि minimum value 17 है तो 17 रख देते हैं 17 पर प्रूफ नहीं हो रहा तो यह नहीं universal truth नहीं है मदलब यह सवाल statement यहां गलत है अब second गलत है मेरे बच्चे second गलत है तो यह वाली statement भी गलत हो गए है अब हमें third को check करना पड़े है आप भया third वाले में क्या गाना कह रहा है third वाले में हमें कह रहा है कि भई 11 से लेके 20 तक का तो पहले क्या करो मेरे बच्चे एक से लेके 20 तक का क्यूब निकाल लो इनका जोड निकाल लो तो आप कोगे जी 20 20 का आदा करेंगे 10 20 और 21 बिलकुल ठीक है भई 20 रखेंगे तो 20 का आदा 10 20 और 21 तो यह आया 210 अब 210 का वर करोगे तो भई यह 0 21 का वर गवा 441 यानि 44100 आया इस में से फिर पहले 10 का क्यूब घटा दो पहले 10 का क्यूब था 3025 वो मेरे बच्चे हम इस में से घटा देते हैं तो देखो 45 बच्च रहा है लास्ट में 41 जरब पिच्च रहा है तो मेरे प्यारवच्च यह स्टेटमेंट ठीक है तो इसका हम लग थार्ड स्टेटमेंट ठीक और फर्स स्टेटमेंट ठीक है तो मेरे प्यारवच्च वो क्यूब और क्यूब ऑप्च्च रहा है देखें इन सवालों में थोड़ा कई बार समय लगता है लेकिन हमें इनकी प्रैक्टेस करनी चाहिए ताकि ऐसा सवाल गलती से एक पर्षेंट भी आ जाए तो उनसे टेकल करें आईए सवाल में किरा है मेरे पच्चे एक्स क्यूब प्लस एक्स क्यूब प्लस साथ सो अड़सर किरा भिया यह नंबर एक्स से पूर्णते भाग हो रहा है तो एक्स से तभी भाग होगा जब यह भाग हो जाए यह भाग हो जाए यह भाग हो जाए तो यह दोनों तो भाग हो ही रहे यानि एक्स एक ऐसा नंबर होगा जो 768 को एक्जेक डिवाइड करते है आपने का जे बिल्कुल ठीक है तो 768 एक्जेक डिवाइड होना चीए तो क्या किया जाए करना ही होगा यह देखो किस से भाग जा रहा है साथ से 13, 13 और 28 किस तीन से भाग जा रहा है तो तीन से भाग देते हैं तीन, तीन दूनी छे तीन पजे पंदरा, तीन चींग अठारा, दो सो चपन और 256 होता है मेरे बचे 2 की पाउर 8 यानि 708 के टुकडे वे तीन की पाउर 1 और 2 की पाउर 8 अब कहा रहा है नमबर ओफेक्टर बता देने हमें भाई X का मान वो सब हो सकता है जो 768 के टुकडे होंगे तो 768 के टुकडे क्या क्या हो सकते हैं तो एक में एक जोड़ा 2 और 8 में एक जोड़ा 9 9, 2, 1, 18 इसका मदला मेरे प्यारे बच्चो इसमें 8 टुकडे संभव है मेरे नन्य मुन्य बच्चो इसमें कितरे टुकडे संभव है 18 टुकडे मेरे प्यारे बच्चो हमारे यहां पे यानि एक्स की 18 वैल्यू संभव देखे यार क्यारा यार इस रजल्ट का इका इकंग क्या होगा तो मेरे पच्चे आँग बंद करके n की वैल्यू रुखो देखो यहां ओड है पावर यहां पे भी ओड है पावर ओड यहां पे भी लेकिन हमें एक बात तो पता है कि तीन ओर दो के यूनिट डिजिट जो है वो ओड पावर से डिसाइड नहीं होते हैं हर चार पावर पे चीज़े बदलती है तो एक बार मैं इनकी वैल्यू वन रख लेता हूँ वन रखोंगा तो दो रेक तीन तीन की पावर तीन यूनिट डिजिट साथ या दो की पावर तीन यूनिट डिजिट आठ आठ साथ पंदरा इकाई कंगा है पांच है मैंने क्या किया मेरे बचे इनका वैल्यू वन रखा तो दो रेक तीन साथ है दो रेक तीन आठ है तो यह नहीं एकाई कंग 5 तो हो सकता है और यह हमें option में दिर्खें तो cds में आया था सवाल मेरे बचे तो मेरा answer हो जगा 5 कोई दिक्कत है आए भाईया देखे यार बहुत ही जवर्दस सवाल है मज़ा आजाएगा आपको देखके मेरे प्यारे बचे जो ssc.c.c.l. means में पूछा गया सवाल है सवाल में कह रहा है कि भाईया a प्लस b की पावर a प्लस b a प्लस b कह रहा है यार यह 500 से exact डिवाइड है यह 500 से exact डिवाइड है तो यार a और b के संभावी तो मान गयात करके बताएए क्या हो सकता है देखे मेरे बागो एक बात समझे इस पूरी कहानी को soul करके इस पूरी कहानी को soul करके हर हाल में मुझे उपर last के दो डिजिट तो जीरो चाहिए ही चाहिए उसी स्तीती में 500 इसे भाग दे पाएगा यानि मुझे हर हाल में आखरी दो ऑंग तो जीरो जीरो चाहिए अगर मेरे बच्चे इसको soul करके आखरी दो ऑंग आगे मालो 2-3 आगे जीरो जीरो के लावा कुछ भी आगे ते कभी भाग होगा नहीं या आखरी ऑंग जीरो लिख दिया तो भी ये कभी 500 से भाग होगा नहीं यानि यह तय है कि हर हाल में मेरे पेरविचो मुझे A और इस पूरे रजल्ट को सोल करके आखरी दोंग 0-0 लाने अब आखरी दोंग 0-0 कब आ सकते हैं तभी आ सकते हैं पावर के गेम में जब जो A प्लस B है इसका यूनिट डिजिट 0 है अगर इसका यूनिट डिजिट 0 है तो इसकी मैं कोई भी पावर करूँगा 0 और एक के अलावा कोई भी पावर करूँगा तो हर हाल में उत्तर में क्या आ जाएगा अंतिम दोंग 0 आ जाएगा आपने का हाँ ठीक है यानि पहली बात तो पस्ट यह थैय हो गई के बावू A प्लस B का जो मान होगा वो हर हाल में या तो 10 होगा या 20 होगा या 30 होगा या 40 होगा या जो मरजी होगा लेकिन उसका अंतिमंग 0 होगा और उसका मल्टिपल हो अब सवाल में कहाँ एक है तो मेरे बच्चे क्या इन A और B का जोड 20 हो सकता है क्योंकि 20 के कोई भी दो ठुकुडे करोगे तो उनका multiplication कभी भी इतना छोटा नहीं आएगा ये तो तभी बन रहा होगा जब A प्लस B का मान क्या होता है अब यहाँ से एक लोजिक ध्यान रखेगा अलजबरा जब मैं पढ़ाऊंगा तो आपको समझाऊंगा कि अगर मेरे बच्चे आपको A प्लस B दे रखा है गीवन है और अगर मैं आपसे कहूं कि maximum value बताओ A इंटू B की है तो मेरे प्यारे बच्चे तभी संभा होगी जब A और B बराबर हो या इनके बीच का difference कम से कम हो difference कम से कम हो एक तुक्के वाली बाद उतारो छोटा logic कम से कम हो लेकिन अगर मेरे प्यारे बच्चो आपको A इंटू B की minimum value चाहिए तो यह तभी संभाव है जब A और B का difference ज़्यादा से ज़्यादा हो ज़्यादा से ज़्यादा हो ज़्यादा से ज़्यादा हो अगर मेरे बच्चे ऐसा नहीं है तो A इंटू B कभी भी आपका minimum नहीं आएगा अब अपने सवाल में क्या पूछा है अपने सवाल में इका है कि what is the least possible value of A and B कि A गुना B की सबसे छोटी value बताओ तो A गुना B की सबसे छोटी value तभी आएगी जब A और B का difference सबसे कम होगा तो भीया क्या ले सकते हैं 9 और 1 ले लेते हैं तो मेरे बच्चे 9 एक कम 9 तो इसका सबसे छोटा जो product आ सकता है मेरे बच्चे ओ 9 आ सकता है क्योंकि 9 और 1 की बीच का difference सबसे बड़ा आप सोच रहे हों कि 10 और 0 ले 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 तो संभवी नहीं है कारण क्या है 10 और 0 लोगे मेरे बच्चे तो गुना करने पे सारा ही setting आपकी 0 आ जागी तो वो 0 है यह नहीं किसी भी option में तो मेरे बच्चे difference सबसे ज़्यादा लो तो 10 को ऐसे दो टुकड़ों में तोड़ो जिन में difference सबसे ज़्यादा तो एक और नहीं है तो उनका product आया नो तो इसका अनसर होगा हर सवाल को सीखने का करने का एक ही तरीका कि पहले आप खुद करें आना फिर बेरी वीडियो को देखें आये यहाँ सवाल में मेरे बच्चे कह रहा है CGL Means का सवाल है कह रहा है एक ताले के चार अंकों वाले पिन है और पिन का नाम है A B C D सवाल में कह रहा है कि B जो है वो A का double है और C B का double है और D C का double है तो दो गुना फिर चार गुना फिर आठ गुना तो भीया यह आठ गुना है तो किसी डिजिट का आठ गुना भी डिजिट होते है तो तब ही संभव है जब पहले इसका मान एक रखा जाए यह double है तो यह 2 होगा ये डबल है तो ये चार होगा और ये इसका डबल है तो आट होगा यानि हर हाल में बारा सो अड़तालिस ही उस ताले का पिन होगा आपने का जी ठीक है अब कह रहा है जी बताओ ये पिन इनमें से किस से भाग जा रहा होगा तो 1248, 2 और 3 तो सारे option में यहां पे भी, यहां पे भी, यहां पे भी, यहां पे भी तो 2 और 3 से तो 6 नहीं हो नहीं नहीं राजा बागू आपने का हाँ, 2 और 3 कितना होता है, 6 6 से भाग देंगे तो 6, 2 नहीं, 12 और 6, 8, 8, 48 यानि जो भी मेरा आंसर होगा, मेरे बच्चे वो 208 होगा यानि जो भी अब आंसर होगा, वो 208 से भाग जाना चीत 5 तो आंसर होगी नहीं सकता, 1 आए काँग, 0 यह 5 होता 11 हो नहीं सकता, क्योंकि 8 और 12 7 से भाग दे, 7, 3, 14 बचा 6, 7 भी नहीं हो सकता हर हाल में आंसर, यह यह होगा, 2, 3, 13 13 से भाग देंगे, 13, 13, 13, 16 गटें तर तो मेरे बच्चो मेरा राइट आंसर होगा, option C आए भी या यह सवाल है मेरे बच्चो, CHSL मेंस का यह जो क्लास हैं, आपको CHSL मेंस में भी काम आएंगी और सीजल मेंस में भी काम आएंगे कह रहा है, there are 50 boxes and 50 percent person one keeps one marble in every box, person two keeps two marble in every second box, person three keeps three marble in every third box सावल में ऐसे कह रहा है कि पहला जो आदमी है ना वो हर डब्बे में एक कंचे डालेगा जो दूसरा आदमी है, वो हर दो-दो डब्बे में कंचे डालेगा हर दूसरे डब्बे में, तीसरा आदमी हर तीसरे डब्बे में कंचे डालेगा चोथा आदमी हर चोथे डब्बे में कंचे डालेगा ऐसे कहानियां चल रही है और चोथा आदमी हर चोथे डब्बे में चार कंचे डालेगा पांचवा आदमी हर पांचवे डब्बे में पांच कंचे डालेगा तो सवाल में कह रहा है कि भाई पचासवा आदमी जो है वो हर पचासवे डब्बे में पचास कंचे डालेगा समझी गए तुम मारवल अब कह रहा है कि भाई ये बताओ उसने एक डाला होगा दूसरे आदमी ने भी दो डाले होगे पचासवे डबे में वही तो लोग डालेंगे जो पचास से भाग चले जाएगे तो एक जाएगा दो जाएगा उसके आद मेरे बचे पांच जाएगा फिर दस जाएगा फिर पच्चिस जाएगा और फिर पचास यानि यही लोग तो हैं जिनकी बारी पचासवे में आएगी जैसे मालो तीसरा आदमी है वो तो हर तीसरे डब्बे में डालेगा तो उसकी बारी कभी भी पचासवे में डालने में आएगी नहीं तो कहरा जी इनका जोड करके बता दो पचास हो आदमी, पचास डाले गए, पच्चिस डाले गए, दस, पांस, दो, एक, तो जोड़ेंगे तो मेरे बच्चे आएगा तिराण में इसका मतलब तिराण में कंचे डाले गए होंगे, तिराण में डब्बे में वैसे भी हम समझ सकते थे कि 43 और 6 तो आँसर हो नहीं सकता क्योंकि 50 वे डब्बे में, 50 वे आदमी ने तो 50 डाले हैं, तो उत्तर 50 से ज़्यादा होगा देखे मेरे बच्चे, सवाल है SST CIGIL मेंस का, बहुत बढ़िया सवाल है सवाल ने हमको कहा के भाई, A प्लस B प्लस C प्लस D का जोड़ है 30 यानि 4 संख्याओं का योगधर रखा 30 मुझसे पूछ रहा है मेरे बच्चे, इस expression की minimum value बताए, क्या होगी मेरे दोस्त अगर इसकी minimum value चाहिए, तो मुझे A का B से difference भी minimum चाहिए और मेरे बच्चे, A का C से भी difference minimum चाहिए, A का D से भी difference minimum चाहिए यानि मेरे बच्चे, A, B, C, O, D ये ऐसे number चुनने हैं मेरे प्यारे बच्चो, जिनके बीच का difference सबसे कम मिले क्योंकि जितना कम difference होगा मेरे बच्चे, उतना ही square का sum करके value नियुनतम लाई जा सकते अगर मैं 4 बराबर बराबर टुकडों में बाट दू, क्योंकि जितना बराबर बराबर टुकडों में बाटेंग उतना difference कम होगा तो अगर बराबर बराबर टुकडों में बाटू तो 30 को 4 से भाग दूँगा, साड़े 7 आ जाएगा दिक्कत क्या जी साठ्षे-7 में को नियांद कर रहा? दिक्कत ये है कि पूरांक है तो साठ्षे-7 ले नहीं सकते तो क्या करो? A को 8 ले लो B को 8 ले लो बाकिव को 7-7 ले लो हो गया 30 अब देखे ध्यान से A को 8 लें B को 8 लें तो 0 आया आठ में से साधगया एक कवर गेग, अठ में से साधगया एक कवर गेग, मेरे बच्चे जोडो गे तो answer क्या जागा, तो देखे मेरे दोस्तों, ये जो सवाल है, ये है UPPCS का और ये बहुत जानदार सवाल है, ध्यान से देखे, क्या सवाल में कह रहा है, कहता है, लेट A1, A2, A3, A4, A5, B, a sequence of 5 consecutive odd number, कहता है, ये 5 करमागत विसम प्राकरतिक संख्या है, अब कहता है, एक नया sequence बनाईए, जिसमें स जो इसके उपर end होगा, वो मेरे बच्चे, A1 number का sequence होगा, पांच करमागत संख्या होगी, और कहरा है, पांच करमागत संख्या होगा, जो योग है, वो 450 है, तो मेरे बच्चे, एक बात हो, पांच करमागत संख्या है, इनका योग 450 है, इनका योग 450 है, तो मेरे बच्चे, अगर मैं आपसे कहूँ कि सबसे बीच वाली संख्या निकाल के बताओ कितनी होगी तो आप पहेंगे इसे पांच से भाग दे दो तो मेरे बच्चे ये इस बीच वाली टर्म का डबल है तो मेरे बच्चे अगर मैं चुरानमे का आधा कर दूँगा तो इसका मतलब ये टर्म क्या है? 47 इसका मतलब इस सिक्वेंस में जो ये A3 है ये मेरे राजबाबा 47 है अब 2-2 ये ओड टर्म है जी 10 की पावर 67 माइनस 87 को आधार 10 अंकेतन में पूर्णांग के रुप में लिखा जाया मतलब ये हुआ कि इसको कमपलीटली लिखा गया सोल करके लिखा गया 10 अंकों के रुप में है नहीं से पूरी तना खोल के लिखा गया तो इस प्रकार जब इसे खोला गया तो कहता है इसके सारे अंकों का युग जात करी है मेरे बचे एक बात आओ अगर मैं दस की पावर एक लिख रहा हूं तो आया 10 दस की पावर दो लिख रहा हूं तो आया सो तो आप एक चीज नोटिस करेंगे जितनी पावर उतनी ही जीरू आएंगे ऐसे ही मेरे बचे दस की पावर 66 का मतलब है कि इसके अंदर कितनी जीरू आएंगे 66 जीरू आएंगे कितनी जीरू आएंगे 66 जीरू आएंगे मेरे बचे आपने खा ठीक है और माइनस 87 करेंगे तो ये 13 के आखरी अंक 3 आएगा और ये 1 आएगा बिल्कुल ठीक है तो मेरे प्यारे बच्चों ये बताओ ये टोटल अंक जैसे 10 की पाउर 1 करा तो अंक 2 बने 10 की पाउर 2 किया तो अंक 3 बने तो मेरे बच्चे जब घटाएंगे तो इससे आगे सारे के सारे क्या बच्चे चले जाएंगे 9, 9, 9, 9, 9, 9 ऐसे ही तो बच्चे जाएंगे देखो ऐसे समझो अगर मैं 1000 में से आपको समझाने के लिए मैं कहूँ के भाई ये 10,000 में से 7 घटा दो तो आप 10 में से 7 क्या 3 लिखोगे यहां कितना बचा? 9 बचा यहां कितनी जीरो थी? 1, 2, 3, 4 तो अंक भी कितना है? 1, 2, 3, 4 तो ये वालंक तो आप घटा के लिख लेंगे बाकी आप कहेंगे 4 जीरो थी 4 में से ये वालंक निकल गया तो बच्चे कितने 3 तो 9 आएगा 3 बार ऐसे ही मेरे बच्चे यहां 10 की पाउरती 66 इसका अलब 66 0 है 67 0 में से 2 0 घटाने के बाद तो आया 13 तो 66 में से 2 घटा है कितना बच्चा मेरे बच्चे 65 इसका मतलब जो भी मेरे उत्तर आएगा उसमें 9 कितनी बार आएगा 65 बार आएगा तो करें इसके सारे अंकों का यह ग्याद करो तो भाई 9 तो आरा 65 बार और एक और तीन का जोड़ चार अब इने जोड़ना है तो 9 5 45 5 4 9 अच्छा दो उप्षन है तो 9 5 45 9 6 4 और 4 अठावन नहीं 9 5 45 का 5 हसल 4 9 6 4 अठावन और जमा चार तो मेरे बचे 5 8 9 मेरा रइट आज़ना है इसका मदलब मेरे पैरे बचे इसके सभी अंकों का योग है 589 सभी अंकों का योग है मेरे बचे 589 देखे यार CDS का कुशन है सवाल में किया रहा है 4 भिन भिन अबाज्य संख है पहली चीज आपको यह समझनी है कि यह सारी के सारे प्राइम नंबर है भाज्य संख है और A, B, C, D का ओसत है 35 लेकिन यह यह नहीं किरा कि चारी की सारी कंजुकेटिव है यानि लगाता रहने वाले प्राइम नंबर है बस इतनी बात है लेकिन चारों अलग है कहता है सबसे बड़ा है D, फिर C, फिर B, फिर A, A सबसे चोटा है D जो है वो 36 से समान दूरी पर है, A और D कहता है 36 से समान दूरी पर है तो ध्यान अगना D बढ़ा है, तो मेरे प्यारे प्रचों D जो होगा, वो 36 से जितना दूर होगा उतना ही दूर A होगा यानि हम यह कह सकते हैं कि 36 A और D के कहीं बीच में सैट हो रहा है अगली लेन में कह रहा है कि भाईया B और C 34 से समान दूरी पर है तो बड़ा कौन है C तो C जो होगा वो 34 से बड़ा होगा और B 34 से छोटा होगा अगली लेन में कह रहा है A और B 30 से समान दूरी पर है तो B बड़ा है तो B जो है वो 30 से बड़ा होगा और A 30 से छोटा होगा अगली लेन में कह रहा है C और D 40 से समान दूरी पर है तो B बड़ा है तो D और C 40 से समान दूरी पर है यानि D 40 से बढ़ा होगा और C 40 से छोटा हो तो सवाल में किरा है A और D के बीच का अंतर ग्याद करिए क्या होगा और एक option ये भी है कि क्या निकाला ही नहीं जा सकता तो ध्यान से देखिए मेरे प्यार विचो कैसे करें अगर हम इस कहानी की तरफ जा रहे हैं तो सबसे छोटे वाले नंबर को बगड़ते हैं सबसे छोटा नंबर A और B है तो मेरे बच्चे A और B में A और B ऐसे नंबर है कि 30 से B जितना बढ़ा होगा उतना ही A 30 से छोटा होगा तो 30 से छोटे प्राइम नंबर किनने सरू करो क्या क्या होता है सर 23 भी होता है 29 भी होता है बहुत सारे होता है तो 23 तीस में साथ गया 23 और 30 में साथ गया जोड़ा सैंते यानि A और B 23 और 37 भी हो सकते है A और B ये 30 से 29 एक कम है तो ये 31 भी हो सकते है तो B कमान 37 भी हो सकता है 31 भी लेकिन यहां से देखके बता चला कि B कमान 34 से कम है यानि 37 वाली कहानी गलात है मतलब यह हुआ कि सर एक जो होगा वो एक कम होगा तो B एक ज्यादा होगा यानि 31 अब B 31 है मेरे बच्चे तो यह 34 से 3 कम है तो यह 3 ज्यादा होगा यानि 37 होगा और C मेरे बच्चे कहां है C, 37 है तो 40 से 3 कम है तो ये 40 से 3 जयादा D, 43 होगा बिल्कुल ठीक है और मेरे बच्चे D, 43 है अगर D, 43 है तो यहां से आपने देखा कितना gap है, 7 का gap है तो इधर भी 7 का ही मेरे बच्चे gap होना थे तो यहनी इन दोनों के बीच का डिफरेंस आ जाना है 14, दूसरा अगर यह 43 है, तो यह आएगा 39, अच्छा A हमारा 39, यहां से ही find out हो गया था, तो हमसे पूछा A और D का डिफरेंस बताइए, तो मेरे प्यारे बच्छे, मेरे right answer होगा, क्या 14, A और D के बीच का जो अंतर होग है, सवाल बहुत खुबसूरत दिया हुआ है, क्या रहा है, X की पावर 11, माइनस X की पावर 3, इसे जब भाग दे रहे हैं, तो उत्तर आ रहा 26, 26, क्या रहा जी X की क्या value possible है, X के कितने मान संभव है, मेरे बच्छे आप जानते है, unit digit के लिए पावर को 4 से भाग देना होत इसका मतलब दोनों ही cases में unit digit same और उसकी power same है, तो जो unit digit यहाँ आएगा, वही unit digit यहाँ आएगा, और अगर same unit digit में से same unit digit घटाओगे तो answer आएगा, last का 0, यानि answer का 1 icon 0 आएगा, जबकि answer का 1 icon 6 है, इसका मतलब X की कोई भी value possible नहीं है, मतलब X की कोई ऐसी value है ही नहीं, उसन value नहीं होगी, क्योंकि यहाँ का और यहाँ का unit digit same और same unit digit को घटाओगे, तो 0 आएगा, जवाद नहीं रहा, इसलिए गलत है, देखे यार, यह सवाल SSC भी दबागे उठा रहा है, और UPSC ने 2019 में सवाल उठाया, इसके बाद CGL Means ने यह सवाल उठाया, मेरे बच्चे, ऐस 136, पांच भी साथ में जोड़ा जाता है, तो रजल्ट जो आ रहा है, वो साथ ए तीन आ रहा है, बेलको ठीक है, कह रहा है, ए और भी दोनों पूर्णांक और यह दिया गया कि साथ ए तीन ए से पूर्णते भाजित होता है, 7A3 जो है मेरे बच्चे, यह तीन से पूर्णते भाग हो रहा है, ए क्या है डिजिट, तो जीरो से लेके नो तक कुछ भी हो सकता है, अब मुझे पता है कि इनके अंकों का जोड़, यानि तीन से भाग होना तो तीन तो कटी गया, तो साथ में क्या जोड़ है कि तीन से भा लग जाएंगे, तो A की वैलियो मेरे बच्चे 2, 5, 8 ली जा सकती है, तो सवाल में कह रहा है, B का एक मातर संभावित मान क्या है, आते हैं जी आईए, देखो यार, 7 और 6, 13 का 3 हंसिल, 1, 1 और 3, 4, 1 और 3, 4, अब 4 में मैं क्या जोड़ू कि A का मान मेरा क्या आजा है मेरे ब तो यानि B ऐसा रहा होगा कि इसमें जोडने पे हसिल आई होगी, तो ये 3 और 1, 4 है, अगर ये 3 और 1, 4 है, तो हर हाल में ये मेरे बच्चे 6 से बड़ी वैलियो होगी, तब ही ऐसा बन पाएगा, क्योंकि 6 ले लेंगे तो 0 आ जाएगा, तो A का मान 2 रख सकते हो, 5 रख सकत अगर मैं चाहता हूँ कि A का मान 2 आए, तो भहिया 3 और 1, 4 है, तो यहाँ B का मान क्या लेना होगा, 8 तो 8 और 4, 12 का हासिल मला 2, हासिल 1, 7 आ जाएगा, तो B का मान 8 संभा होगा, तो कहरा B का 1 मातर संभा हुई तो मान गया, तो 8 आ गया, आप कहें 5 भी तो चेक करो, देखो बचे B का केवल और केवल एक ही मान सेट हुआ, that is 8, यह मेरे पहराव चो सवाल है, SSC सीजल मेंस का, देखें, हर चीज यहाँ पर रिपीट होती है, जो सी सेट पूछ रहा है, सीडियस पूछ रहा है, जो नजदीक के एक्जाम पूछ रहा हो, सारे सवाल मेंस में रिपीट हो जाते हैं, क्या रहा है, 5A7, और 335, इन दोनों को जोड़ा जाता है मेरे पहरावचों, तो परिणाम आता है, 8B2, 8B2, 8B2 जो है, वो 3 से भाग हो रहा है, तो अंकों का जोड़ देखें, तो 8 और 2 10, यानि 10 जमाब 20 जो है मेरे पहरावचों, वो मेरा 3 से भाग हो रहा ह 10 को देखे तो 9 भाग चला जाएगा अब B का मान 0 से लेके 9 तक कुछ भी हो सकता है क्योंकि अंक है तो भाईया 2 ले सकते है B का मान फिर 5 ले सकते है B का मान फिर 8 ले सकते है तो B का मान यहां 2, 5, 8 है आपने देखा कैसे हूब भू लगबग लगबग सवाल सेम भीड़ा दिया इसी में नजदीक के जितने सवाल हो सारे आपके लिए उठा के ला रहा हूँ ताकि आपको मज़ा आए समझने है अब आते हैं आगे 7, 5, 12 का 2 हसल 1 सेम ही सवाल बना दिया अब हमें यह देखना है कि 5 और 3, 8 यानि यहाँ हसल है ही नहीं तो यहाँ A की जो भी मैं वैल्यू रखोंगा वो ऐसी वैल्यू रखना है कि हसल लाए तो 3 और 1, 4 अब B की वैल्यू में कहला सकता हूँ 2, 5 और 8 अब मेरे बच्चे B की वैल्यू 2 रखी जा सकती नहीं क्योंकि तीन और एक चार चार में दो लाने के लिए तो आठ रखना पड़ेगा और हसी ला जाएगी फिर यह नो हो जाएगा तो यह गलत है पांच लाने के लिए तीन और एक चार तो एक आमान क्या हो सकता है एक तो एका एक possible मुत्तर एक हो सकता है दूसरा अगर आठ लाना हो तो तीन और एक चार तो एका मान क्या लाना होगा मेरे बच्चे चार तो एक मान एका चार उसने पुछा एका सबसे बड़ा संभावित मान ग्याद करो एका सबसे बड़ा संभावित मान ग्याद करो तो मेरे प्यारे बच्छो मेरा सही उत्तर होगा चार मेरे नन्ने मुन्ने बच्छो मेरा option D यहाँ पर absolute correct answer option D यहाँ correct answer आईए जी यह SSE Cigal Pre का question है किरा 720 के विसम गुणन खंडों का योग ग्याद करी है मेरे बच्छे 720 को हम क्या लिखेंगे तो आप कहेंगे देखो सर आठ नीम 72 और गुणा 10 है तो 10 को लिखेंगे 2 गुणा 5 आठ दुनी 16 यानि 2 की पाउर 4 गुणा 3 की पाउर 2 गुणा 5 की पाउर 10 यह बने मेरे बच्छे टुकडे अब कह रहा है इसके किवल ओड फैक्टर का सम निकाल के बताई तो मेरे बच्छे even कुछ चाहिए ही नहीं 3 की पाउर 2 में कौन-कौन से फैक्टर बना 3 की पाउर 0 3 की पाउर 1 3 की पाउर 2 5 की पाउर 0 5 की पाउर 1 तो भाईया 9, 3, 12 और 1, 13 तो तेरा चिक अठेतर यानि मेरे बच्छे इसके सारे के सारे ओड फैक्टर का सम 78 है देखें आपको किसी भी कुश्चन की पीडिएफ चाहिए है मेरे बच्छे क्लास नोट्स चाहिए हैं इनके जो मैं लिख रहा हूँ हैंड इटन क्लास नोट्स अगर देखने हो तो आप आँख बंद करके पूरी वीडियो का वेट ना करा करे हैं दोपहर में ही बेसक जाके चेक कर लिया अगरे दोपहर या शाम 3-4 बजे तक और वहाँ आपको आराम से मेरे वाट्स अब चैनल राकिश यादव सर इसको सर्च कर लिजी और इस चैनल पर मेरे प्यारे पिछो आपको कम्प्लीट पीडियो भी मिल जाती है टाइम से ही वीडियो जरूर आतको नौब जाती है लेकिन पीडियो में टाइम पर डालने की कोसिस करता हूँ कैबल आवाज्य गुनन कड़ो तो देखो तीस को क्या लिख सकते हैं तीस को लिख सकते हैं सर्थ तीन गुना दो गुना पांच तो यह होगा सर्थ तीन की पावर सोला यहीं लिख देता हूँ यार सोला को लिख लेते हैं दो की पावर चार यहां दो की पावर 16 तो 42, 72, 16 को जोड़ो कि मेरे बच्चे ती आ जाएगा 2 और 2, 4 और 6, 10 7, 4, 11, 1, 12, 1, 13 2 की पावर 130, 3 तीन की पावर 16 यहा रही भाई 5 की पावर है कुछ 5 की पावर 16 यहां है, 42 यहां तो 6, 2, 8, 4, 1, 5, 8 तो मेरे बच्चे प्राइम फेक्टर ढोगने हैं तो आपको क्या करना है, पावर एड करनी है तो जोडते हैं, सिर्फ पावर एड 8 और 6, 14, 4 देखना भाई, कहां गडबड करी है मैंने सोरी मेरे बच्चे यहां गडबड थी, यह 5 की पावर 21 था माफी भाई, यह 5 की पावर 21 था ना माफी, माफी, माफी हाद जोड़ के माफी भाई तो यहां जब जोड़ोगे तो 21 और 16 को जोड़ेंगे 21 और 16 होगे 37, माफी भाई अब सैट बठेगा, जोड़ोगे तो 7, 6, 13 का 3 हासल 1, 3 और 1, 4 और 3, 7, और 1, 8, 1 तो मेरे प्यारे प्यारे चोड़ोगे नमबर और टोटल फैक्टर प्राइम बनेंगे 183 यानि अब हज्य गुणनखंडों की कुल मिलाके संख्या 183 है हाँ जी करा जी 1080 के कितने गुणनखंड अपने आप में पूर्ण है मेरे बच्चे 1080 को 108 गुण 10 लिख सकते हैं आप कहें हाँ 12 निम्मे 108 कर ले सर विल्कुल ठीक है 12 को 4 गुण 3 कर ले गुण 9 कर ले गुण 10 को 2 गुण 5 कर ले यानि मोटी बात यह है सर इसको लिख सकते हैं 2 और 4 यानि 2 की पावर 3 9 और 3 3 की पावर 3 और 5 की पावर मेरे बच्चे 1 ये मेरे प्यारे बच्चो इसका total factor बना है हम मेरे प्यारे बच्चो मुझे देखना है कौन-कौन से इसके perfect square बनेंगे तो करना क्या होता है perfect square के लिए इसे 2 से भाग दो और देखो जहां तक जा रहा है इसे 2 से भाग दोगे एक जा रहा है एक जोड़ दोगे दो आया इसे भाग दोगे तो 0 आया, 0 में 1 जोड़ा, 1 आया तो इसका अनलब मेरे प्यारे बच्चो 4 factor ऐसे बनेंगे जो perfect square होंगे 4 factor ऐसे होंगे जो perfect square बनेंगे देखें बाबु कराजी इसके कितने गुणनखंड ऐसे हैं जो 120 के multiple है सबसे पहले तो इससे simplify करो 10 को लिखेंगे 2 गुणा 5 की power 5 पहले इसका टुकड़ा 2 की power 8 और 2 की power 5 ही हो गया मेरे बच्चे 2 की power 13 3 की power 6 5 की power 4 यहां है और मेरे बच्चे 5 वहां है तो 5 की power 9 अब कराजी 120 के टुकड़े तो देखो यार 24 पंजे 120 होता है 24 को हम 8 गुणा 3 लिखते है यानि हमको 120 का multiple बनाना है तो 8 यानि 2 की power 3 टेकना पड़ेगा 3 टेकना पड़ेगा और 5 तो 2 की power 3 लेना होगा 3 की power 1 भार निकालना होगा तो 3 भार लेने काद यहां 2 की power 10 बचा यहां राजा बाबू 3 की power 5 बचा और यहां 5 की power मेरे पैरवचो 8 बचा अब 10 में एक जोड़ा 11 5 में एक जोड़ा 6 और 8 में एक जोड़ा 9 तो देखो जी 9 चिक 54 54 को 11 से गुना करोगे 4 4 5 9 5 59 में मेरे पैरवचो मेरा राइट आंसर हो यानि 59 में ऐसे गुनानखंड होंगे मेरे बच्चे जो CHSL में में पूछे जाएं मतलब 120 के मल्टिप्लिकेशन मल्टिपल होंगे इसमें कितने 59 में फैक्टर आए देखे यार दोस्त मैं इसे ऐसे लिख रहा हूँ 71 की पावर 3 प्लस माइनस 40 की पावर 3 प्लस माइनस 31 की पावर 3 मैं इसे A मान रहा हूँ इसे B और इसे C तो मेरे बच्चे आप ध्यान दोगे तो A प्लस B प्लस C जीरो होगा क्योंकि माइनस 31 माइनस 40 माइनस 14 और प्लस एकतर 0 हो जाएगा तो मेरे बचे अगर A प्लस B प्लस C 0 है तो A Q प्लस B Q प्लस C क्या होता है एकुल टू होता है सर थ्री A एकतर गुना B माइनस चालिस गुना C माइनस एकतर लेकिन दिक्कत यह कि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये मिरा आंसर, अब मुझे इसमें प्राइम फैक्टराइजेशन करने हैं तो प्राइम फैक्टराइजेशन में दिकत कोई नहीं देगा, 30 को करूँगा 5, गुना आठ आठ को लिकूँगा 2 की पावर 3, गुना 5, गुना 31, और गुना 11 मुझसे पुछा है कि अच्छा टोटल फैक्टर्स की संख्या कितनी है आओ भई तो आप देखेंगे एक में एक जोड़ा दो तीन में एक जोड़ा चार एक में एक जोड़ा दो एक में एक जोड़ा दो दो दोनी, चार चार दोनी, आठ आठ चुक बती बती दोनी, 64 तो मेरे नन्य मुन्ने प्यारे बचो यहाँ पर मेरे total number of factor जो निकल के आएंगे 64 है, मेरे प्यारे बचो यहाँ SSC CGL means का सवाल है total number of factor इसके जो निकल के आएंगे, वो 64 हैंगे ऐसे सवाल मैं आपको सिंप्ली पिशन में भी हो सकता करा हूँ क्योंकि वहाँ क्यूग अले फार्मले पर सवाल रहते हैं यह बिहार SSC का सवाल पेपर का सवाल है क्यारे एक संख्या N को जब भाजक D से भाग दिया जाता है तो सेस्फल अठाईस आता है जब चार N करते हैं वहलब संख्या का चार गुना तो 28 का चार गुना करेंगे तो मेरे बच्चे आएगा 112 कहता है इसको D से भाग दिया जाता है तो सेस्फल दो आता है 112 में से दो घटाएंगे बच्चा 110 यानि मेरे बच्चे D जो होगा वह ऐसा नंबर होगा जो 110 का फेक्टर होगा 33 एक्सोदस का फेक्टर नहीं 66 एक्सोदस का फेक्टर नहीं 44 एक्सोदस का फेक्टर नहीं केवल 55 है 55 ही एक ऐसा नंबर है जो मेरे बच्चे 110 को भाग दे रहा है और कोई नंबर है ही ने यही सवाल ने पूछा तक भी वो D क्या होगा D का मान गयात करें देखे यार सवाल में कह रहा है कि X की पावर M और X की पावर N इन दोनों को आपस में गुणा कर दिया जाए तो जो परिणाम आना चीए वो A का है तो M और N में क्या उसे इस्ता कुछ नहीं भाई अगर यहां M का मान पाँच हो तो N का मान मान माइनस पाँच हो फिर क्या फाइदा होगा यह वन अपोन में हो जाएगा और कट के आनसर ही का जाएगा तो बहुत M और N में इक्वल होना चीए बस मेगनिट्यूट चेंज हो गया है माइनस है यहां प्लास हो तो मेरे बच्चे ऑप्शन B मेरा करेक्ट आनसर है और यह सवाल SSE CGL मीन्स का सवाल है मैंने मीन्स के सारे सवाल पिक की है चाहिए हो 2015 में आयवा हो 2017 में 2018 में 2018 मीन्स का कुश्यन तो मैं सारे सवाल ले रहा हूँ ताकि हमारे बच्चों को एक एक एक्जेक्ट अंदाज आ जाए क्याता है एक प्रिंटर के एक प्रिंटर एक किताब के पन्नों पर एक से सुरू करके 3089 अंका अंकित करता है किताब में पन्ने कितने है ये हैं मेरे प्यार अप्चों UPSC CSAT 2019 का सवाल और कल की जो वीडियो होगी वो मेरे बचे पूरे 3.3 घंटे की वीडियो होगी और कंप्लीट नंबर सिस्टम निम्टा दिया जाएगा कर आए देखेजे मुझे ये पता है कि एक से लेके 999 तक की अगर मैं गिंती लिखूँ तो 999 नंबर होते हैं और कुल मिला के जो डिजिट होते हैं वो 2889 होते हैं आपने का जी बिल्कू ठीक है हमारे पास डिजिट क्या जी 3089 अब 999 के बाद हर नंबर में 4 डिजिट होते हैं तो भी अब भाग देंगे मालव घटाएंगे 0 10 में 8 गया तो 200 हर डिजिट 4 डिजिट से एक नंबर बनना है मेरे बच्चे तो 200 डिजिट से 50 नंबर तो 50 नंबर और बन जाएंगे तो 50 नंबर बन जाएंगे तो जोडएंगे तो 9, 9, 5, 14 9, 10 इसका मतलब पेजों की संख्या जो उस किताब में होगी वो 1049 होगी ये मेरे पहरे बच्चो UPSC CSAT 2019 का कॉश्चन है मैं पूरे इस कॉंसेप्ट को समझाने में डेड घंटा लेता हूँ इस से रिलेटेड जितनी भी कॉश्चन आते हैं सारे एक सतला पेड देता हूँ समझाते हैं कॉंसेप तो मेरे प्यारे बच्चो आप सब को अगर पढ़ने में मज़ा आ रहा है आपको लग रहा है कि आपका पैसा वसूल हो रहा है आपका समय वसूल हो रहा है क्योंकि ये पेड बैच नहीं है यूट्यूब पे फ्री बैच रखा हुआ तो आपने एक ही काम करना है कि जब आपका सेलेक्शन हो जाए तो किसी भी गरीब बच्चे की मेरे बैच की फीस आप पे कर देना 999 रुपए और उसको कहना कि पढ़ और आराम से सेलेक्शन ले और मेरे प्यारे बच्चो अगर आपको चीज अच्छी लगरी तो अपने यार दोस्तों को नए बच्चों को अप्रीशेट कर सकते हैं बता सकते हैं हमारे बैचेश के बारे में मेरा फांडेशन प्लस सेलेक्शन बैच रहता है देखे दोस्तो कैता है n के किस मान के लिए 10 की पावर n प्लस उन इसको जब सोल करोगे तो इसके अंको का योग हमेशा दो आएगा हमीशा ही रहेगा भाई n की वैलिए आप उछ भी रख लें बस 0 ना रख लें क्योंकि 0 रख लेंगे तो 0 रखेंगे तब भी सैट है मामला भाई किसी पर भी आ जाएगा क्योंकि अगर मैं 1 रखूंगा तो 10 और 11, 12 रखूंगा तो 100 एक 101 तब भी अंकों का जोड़ी आएगा तो for any whole number, कोई भी whole number रख लेंगे सबी पर मामला सैट होगा हना ये बिलकुल सैट है आएए मेरे बचे है ये मेरे पैरे बचे हैं सवाल है CGL मेंस 2022 का, बहुत प्यारा सवाल है ध्यान से देखे, आएए मेरे बचे हैं देखो हैं, 400 से 700 तक ऐसे कितनी सिंक्षा है जिन में अंक 6 ठीक दो बार आता है दो बार आता है 400 से 700 के तक तो देखो मेरे बचे अगर 400 से और मैं आपको कहूँ 499 तक चलो और बताओ कितनी बार 6 दो बार आएगा, तो आप कहेंगे देखो सर्थ, इस अंक पे तो कभी भी आ नहीं सकता, नहीं तो दो बार कहां आ सकता है, इन दोनों अंकों पे तो 466 ऐसी मेरे बचे 500 से 599 तक इस अंक पे तो 6 आ नहीं सकता, तो इन दोनों अंक पे 6 लाना तो 566 तो एक केस मेरे बचे यहां संब़ होगा और एक केस मेरे बचे यहां संब़ होगा, दो केस संब़ लेकिन हम से उसने पूछा 400 से 700 तक, हमने बता दिया 500 निन्यान में तक, अब आते है मेरे बचे 600 से 600 निन्यान में तक क्योंकि 700 में तो 6 हैगा नि, अब यहां देखना, है कहां कहां सकता है, मज़े की बात यह के 6 यहां तो हर हाल में रहेगा 600 से लेके 601 602, 609 मलब 610, फिर 611, 6 तो यहां रहे गई रहे गई अब और कहां हो सकता है भई 606 में हो सकता है बिल्कुल ठीक है 616 में हो सकता है 666 में हो सकता है 626 में हो सकता है दो बार चे यह सब intellectual काम है लिखने की नहीं है, समझ नहीं 636 में हो सकता है, और ऐसे चलते चलते मेरे बच्छे 696 भी हो सकता है तो कुल मिलाके यहां से 606 से लेके 696 तक इस तरीके से दो बार 6 आ सकता है आप मुझे जरूर कहेंगे एक सर बीच में 666 आएगा यहां 3 बार आएगा इसको बाद में देख लेंगे यह चलो अभी समना देता हूं कितनी बार आएगा मेरे बच्छे तीन बार आएगा तो यहां से यहां तक कितनी बार आ रहा है तो 606 से लेके 696 तक मेरे प्यारे बच्छो कुल मिलाके 10 बार आएगा अब यह वाला एक खटा देंगे 60 और चलते चलते 69 670 670 अब मेरे दोस्तों ध्यान देना यहां से यहां तक 6 दू बार आ रहा है यहां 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 तो कुल मिलाई तक कितनी संख्या है 0 से लोग के 9 तक 10 संख्या है यहां आगे लेकिन यह खिलाडी ऐसा है तीनों बार छेया रखा तो यह एक खटा देंगे तो कितनी बारा है? नों बारा है तो इस गिंती में नों बारा है तो नों बार मेरे बच्चे यहां आया, नों बार यहां है, नों नों अठारा और एक बार उननेस और एक बार यहां है अब बीस तो मेरे प्यारावचो मेरा right answer जो होगा वो 20 होगा ये SSE CIGIL means 2022 का सवाल हो और सीम ही सवाल उठाके इन्होंने पूछ लिया ऐसा ही 2017 में SSE CIGIL means 2017 में सीम ही सवाल पूछा हुआ है इसको आप करिये SSE CIGIL means 2017 का सवाल अब मेरे बच्चे हमें 100 से लेके 800 के बीच की बात हो रही है आना और 2 की बात हो रही तो कोई लफड़ा भी नहीं है 100 से 800 अब आप कहानी समझना ध्यान से देखना 100 से लेके अगर 200 तक की बात करूँ या 1999 तक की बात करूँ तो मेरे बच्चे यह 11 कांग, यह दाही कांग, के सेकड़े का unit 10th 100 100 digit पे तो 2 कभी आना नहीं unit digit पे कितनी बार आ सकता है? 10 बार और ऐसे ही मेरे बच्चे 10th digit पे कितनी बार आ सकता है? 10 बार यानि 100 से लेकि 99 तक 20 ही बार आप 2 का परियोग करेंगे 100-199 तक आप 20 भार 2 का प्रियोग करेंगे ऐसे ही मेरे बच्चे 200-299 को थोड़ी दिर मैं explain करूँगा 300-399 में 20 बार आएगा मेरे बच्चे 400-499 में 20 बार आएगा 500-599 में 20 बार आएगा 600-699 में 20 बार आएगा और मेरे बच्चे 700-800 तक यहां भी 20 इस बार आएगा और हमसे यही तो पुछा था 100 से और 800 के बीच अब यहां देखो वह इकाई और धाई के अंग पर अगर नोलिड डालें तो इकाई के अंग पर 10 बार आ सकता है धाई के अंग पर 10 बार आ सकता है 20 बार तो हाँ आ गया और सैकड़े के अंक पे दो कितनी बार आ रहा है 201, 202, 203, 200 बना 200, 201, 203, 200 यनि 100 बार आएगा यहां तो 100 बार यहां, 10 बार यहां, 10 बार यहां यनि यहां आएगा 120 बार तो मेरे बच्चे चुपचाप जोड़ो 1, 2, 3, 4, 5, 6 20 चिके 120 और 120, 240 इसका मदलब मेरे बच्चे हम यह सीधा कह सकते हैं कि भाई, 240 बार अंक दो का प्रियोग किया जाएगा मेरी बात समझ पाए है, चीजे रिपीट होती है वही हमें समझनी है देखे मेरे बच्चे UPSC C68 2019 में सवाल है सवाल में किरा है एक से एक हजार तक, देखो यार जब भी एक से ऐसी गिंती हो जिसे हम 10 की पावर कुछ फोम में लिख सके हैं, जैसे 1000 को हम लिख सकते हैं 10 की पावर 3, या देशी भासा में कहूँ तो 10 की पावर M अगर लिखा जाए यानि जब भी ऐसा सवाल है और एक से गिंती हो के 10 की पावर M तक की गिंती हो और फिर आपसे पूछे कि भी 0 और 1 के अलावा 0 और 1 के अलावा कोई डिजिट कितनी बार आएगा तो इसका डिरेक्ट आंसर होगा M इन्टू 10 रिज टू पावर M माइनस 1 M माइनस 1 जैसे इस सवाल में पूछा भई 5 कितनी बार आएगा तो M का 1000 है 1000 को लिखेंगे 10 की पावर 3 तो यहां 3 यहां 3 में गया 2 10 की पावर 2 यानि 200 सुरी माफ पर ना रहे गला दूरा 3 में गया 2 10 की पावर 2 यानि 100 100 को 300 यानि मेरे प्यारे बच्चो पाँच यहां पे 300 बार आएगा 5 कितनी बार आएगा बावू 300 बार चलिए मेरे प्यारे बच्चो आप सभी को नमिश्कार आज की वीडियो यही खतम करते हैं मेरे बच्चे मैंने कुल मिला के इन दोनों वीडियो में 86 सवाल करा दिये हैं और एक सवाल मैं आपको होमवर्ग देता हूँ मेरे बच्चे आप ये बताना देखते कितने बच्चे आंसर उता पाएंगे 7-7 को मैंने 56 बार लेखा मेरे बच्चे कितनी बार 56 टाइम्स 56 टाइम्स लेखा और मेरे पहरेवचो मैं कहा रहा हूँ यार इसे 19 से भाग दें तो remainder बताईए क्या हो यह सारा सवाल आपने करके option में comment करना है अगर आप ठीक कर पाए तो मेरे पहरेवचो आपके लिए एक बहुत बड़ा announcement लेके आऊंगा मैं तो मेरे दोस्तो कल की जो वीडियो होगी है उस वीडियो में मैं 22 सवाल आपके लिए लेकर रहा हूँ कितने question 52 questions और कल मेरे पहरेवचो आपका पूरा number system खतम हो जाएगा उसके बाद हम बात करेंगे simple equation पे तो चलिए मेरे पहरेवचो आज के लिए इतना ही आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी से request है वीडियो को like और share जरूर करती है और comment भी करें Thank you